नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। तो इस वीडियो में मैं करने वाला हूं अपने बाइक का engine oil change, जिसे हम मोबिल भी कहते हैं। तो उसे चेंज करने वाला था, तो मैंने सोचा क्यों ना इस पर एक वीडियो बना लिया जाए। तो इसमें मैं बताने वाला हूं कि कैसे हम घर पे ही अपने गाड़ी का engine oil change कर सकते हैं, जो कि काफ़ी आसान प्रक्रिया है, कोई भी कर सकता है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम देख लेते हैं what all we need to change engine oil. तो सबसे पहले तो हमें मोबिल ही चाहिए, जिसे हम engine oil भी कहते हैं। तो यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ मोटुल का seven one double zero ten W fifty hundred percent synthetic oil है। ये काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है, बहुत लोग यूज़ करते हैं इसे, टेस्टेड है, तो मैं भी वही यूज़ कर रहा हूँ। दूसरा हमें पड़ेगा एक मोबिल फ़िल्टर, जो कि बजाज का है, जनरली कहीं भी मिल जाता है। इसके अलावा आपको नीड होगा टूल्स का। मैंने यूज़ किया था कार के साथ आने वाला गोटी रेंच engine oil cap को खोलने के लिए, जो कि बहुत ज़्यादा टॉर्क जनरेट करता है। तो कैप तो खुल गया था, लेकिन जब मैं उसे लगा रहा था तो कैप टूट गया था। अल्युमिनियम का होता है, बहुत हल्का, तो आप उस बात का ध्यान रखिएगा। बाइक के साथ जो आया है आप उससे खोलिए। और आपको एक चुंबक का भी ज़रूरत पड़ेगा बिल्कुल आसानी से खोलने के लिए, ये ऑयल फ़िल्टर को बाहर निकालने के लिए। बहुत आसानी से चुंबक से निकल जाता है, नहीं तो आपको परेशानी होगा। और आपको एक नीड पड़ेगा कपड़े का, एक दो कपड़े आप रख लीजिए। तो अब आप बिल्कुल सेट हो अपने पुराने engine oil को ड्रेन करने के लिए। तो जैसे ही आप इस कैप को खोलिएगा, अल्युमिनियम का बना हुआ कैप है ये, तो उस बात का ध्यान रखिएगा, कैप खोलते ही आपको engine oil निकलने लगेगा। और साथ ही आपको इसको एक ऑयल स्टेनर भी इससे बाहर निकलता है, उसे आपको पूरा बाहर निकाल लेना है और उसे अच्छे से साफ़ कर लेना है। ये जो मेटल पार्ट्स होते हैं उसको अपने साथ चिपका कर रखता है, तो इसमें बहुत सारी चीज़ चिपके होते हैं, तो इसको अच्छे से कपड़े से साफ़ कर लेना है। तो ऑयल स्टैनर जब आप साफ़ करोगे तो आपको फील होगा कि इसमें बहुत छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं, वो आपके कपड़े में बिल्कुल आसानी से आ जाते हैं। तो उसको अच्छे से साफ़ करके वेट करना है पूरा का पूरा engine oil ड्रेन होने के लिए। उसके बाद इसे वापस अपनी जगह पे लगा देना है और उसके बाद आपको जो कैप है उसे टाइट कर लेना है, ताकि जब आप नया engine oil डालो तो लीक ना हो। अब हमें engine oil फ़िल्टर को चेंज कर लेना है, तो इसके लिए हमें engine oil फ़िल्टर का कैप को खोल लेना है। इसमें दो बोल्ट होते हैं, बिल्कुल आसानी से खुल जाएगा। तो engine oil cap को आप जैसे खोलोगे फ़िल्टर वाले कैप को, तो आपको यहाँ से भी थोड़ा बहुत engine oil ड्रेन होता दिख जाएगा। तो उसे अच्छे से गिरा कर और अच्छे से साफ़ कर लेना है। ये जो आपको फ़िल्टर दिख रहा है ना, इसे आप आराम से चुंबक से बाहर निकाल सकते हो, बाकी आपको यहाँ पकड़ने का कोई जगह नहीं होता। इसलिए मैंने बोला था एक चुंबक रख लीजिए, बहुत आसानी से निकलता है। इसके बाद आपको अच्छे से साफ़ करने के बाद नया जो फ़िल्टर है आप यहाँ पे लगा दीजिए। लगाना बिल्कुल आसान है, बस वहाँ पे रखने के बाद आपको हल्का सा पुश करना है तो अपने स्लॉट में जाके फिट हो जाता है। और इसके बाद आप इसका जो कैप है उसे लगा दीजिए। इसके बाद आप बिल्कुल रेडी हो अपने नए engine oil को बाइक में डालने के लिए।
engine oil pour करने के लिए आपको ऊपर में इंजन के एक छोटा सा कैप मिल जाता है, उसे आपको खोलकर वहाँ पे आपको engine oil को डाल देना है। जो डोमिनार में रिकमेंडेड लिमिट है वो 1500 सौ है, जब आप नॉर्मली engine oil change कर रहे हो और जब आप ओवरऑल कर रहे हो तो वहाँ पे आपको 1800 सौ का रिक्वायरमेंट होता है। तो यहाँ पे आपका engine oil change करने का प्रोसेस ख़त्म होता है और साथ ही साथ मैंने अपने पुराना जो चेन स्पॉकेट का बाइक के साथ लगा हुआ आया था उसे भी चेंज कर लिया था। ये बिल्कुल ख़राब हो चुका था, पंद्रह हज़ार किलोमीटर पे देख सकते हो अब ये कितना ज़्यादा लूज़ है, ये बिल्कुल टाइट नहीं होता और बहुत ज़्यादा आवाज़ करता था, तो मैंने इसे भी चेंज कर दिया। तो जो नया वाला चैन स्पॉकेट है ये बजाज का नहीं है, ये मैंने एक आफ्टर मार्केट लिया है, गोल्डन कलर का आता है, बहुत ज़्यादा लोग यूज़ कर रहे हैं इसको। मैं भी यूज़ करके देखता हूँ कैसा चलता है ये, कितने हज़ार किलोमीटर तक साथ देता है ये मेरा। तो ये वीडियो को यहीं तक रखते हैं। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।